इस कारिक्रम के पुन्यार्जक हैं गरुभक्त परिवार श्री विरेंद्र कुमार जैन, पुत्र आनंद कुमार जैन, निर्मल कुमार जैन, पौत्र वेदांत जैन, 4 बटा 142 बालुगंज आगरा उतरप्रदेश श्री राजेंद्र प्रसाद जी जैन, श्री मती ममता जी जैन, श्री प्रिशान्त जी जैन, श्री मती दिव्या जैन, पारस जैन, श्री भरत जैन, श्री मती सौम्या जैन, एवं समस्त परिवार मुंबई आपने जन्द्म के उस्तर पर विस्तर पर शांतिया करा कि साथी से पुनिकाजन कर सकते हैं जन्द्म के उपलक्षपर महन जी बिजल जी किर्थी व्यान पलक जय जै जैन सापरिवार बेंकट वो 36 गर से निक्की चेतन्य मनी जैन के जनन्य के उपलक्ष पर शापर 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 श पुड़ुगाँ से कुमारी नव्या जी के जन्त के उपलक्ष पर सापरिवार। पुड़ुगाँ से कुमारी नव्या जी के जन्त के उपलक्ष पर सापरिवार। पुड़ुगाँ से कुमारी नव्या जी के जन्त के उपलक्ष पर सापरिवार। पुड़ुगाँ से कुमारी नव्या जी के जन्त के उपलक्ष पर सापरिवार। पुड़ुगाँ से कुमारी नव्या जी के जन्त के उपलक्ष पर सापरिवार। पुड़ुगाँ से कुमारी नव्या जी के जन्त के उपलक्ष पर सापरिवार। पुड़ुगाँ से कुमारी नव्या जी के जन्त के उपलक्ष पर सापरिवार। पुड़ुगाँ से कुमारी नव्या जी के जन्त के उपलक्ष पर सापरिवार। अनिया जुराज नुसका जी पाडिया सापरिवार। सभी के जीवन वे शुक्षांती शम्रद्धियों ऐसी मंगल भावनक्स्या थम्सांतियरा शंपन्य करते हैं। साहु सर्णम्पवजामी, केवली पढनतम धम्मं सर्णम्पवजामी, ओम नीमनादी मुल्मंत्रे भ्यो नमा, सर्व शांतिम तुष्टिम पुष्टिम चा कुरु कुरु, ओम नमोरते भगवते प्रिक्षिनाशेश दोशकल मशाय, दिव्यते जौ मूरते नमा, Hare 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 से भंदान कुरु कुर पर मुद्राम चंध चंध परमंत्रान बेंद कुरू कुरू ALLM रेम शरीमक्ली पंकुरू कुरूय व्यु प्रियं राम् कंट पीजल ट्रा ओने में रहे स्वार्शा इन्ह कर दो िर्श क्प्राइप लिया रंव पीजारे साल ड्र सेंंदे कर आये सरुपरिश्री सताधाया मंडिताया इसरुपरिश्री सतप्राथैया सवबन प्रद非 महमनि उमिज उम प्रजाय करआया इनम'm सरुशान्ति म कुरुगरु नमृ wherebyमृ निम्शी शांति नाद Śांति ना &ै – civशे ने से ना बांदा प्रदया वहले और भी जाया है व्लस आती तशुम 태 म्यeking Luther King anal Thermopy तो ऑम्रीम्हें शी की शांति नाधा है तिवल यूमेयव भी जाय सरुपडर शांति रंधा यौरीम्हें विंज सट परातर शबंपक्रदाए सामयलियों भीजाइ सर वो भुफर शांति क्राइब लाखरू शानति कुरू जाहिं मुझ्षिशांति नnings मेंच्छ सपने हम जाहिं नहीं सचमह भुरूbीज निस नतीज जाहिं शोभन कुरू जाहिं ओम्री मरम्नमो जुनानां सरुशाम तिर्भवतु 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 करो तुशामतिम भगवान जिनेंद्र करो देवाजी जेव एखजराट स्री भगवान महाभीरश स्वामी की जै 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 अहिंसा परमो धर्म की जै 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 परम पूज आचेर गुरुवा स्री विद्या सागती महराथ की जै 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 परम पूज एक्सवार मुनिवर्सी प्रमान सागर जी महराज की जै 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 नमोस्त गुरुजे मनुष्ट के जीवन में अनेश लोगों का संग होता है और कई जगा उशे संग की सहायता की सहायकों की आवशक्ता भी पड़ती है बेहवारिक जीवन में अनेख लोगों के संपर्ग और संसर्ग में रहना पड़ता है जिने हम अपना मित्र कहते हैं अपना बंधू कहते हैं और ये आवशक भी है एका की जीवन जीने वाले विक्ति के जीवन में जब कोई ऐसे प्रसंग आते हैं तो उसे किसी बंधू भाई की जर्वत परती है आज गुरुदेव ने बंधू के संदर्ग में जो बात कही है वो लेकर आप सब के बीच में आया हमारे दोस जिन से फले फुले वे बंधू कैसे बहुत महत्तपून बात कही है हमारे दोस जिन से फले फुले वे बंधू कैसे आज लोग बंधू बांधू को बढ़ाना चाहते है रिलेशन सी बढ़ाना चाहते हैं बढ़ाते हैं और बहुतों से रिलेशन बनाते भी लेकिन किशे हम अपना बंधू कहे बहुत महत तपून है और ये बहुत सही है कि जो इस्थान एक बंधू ले सकता है वो कोई नहीं ले सकता हमारे कई प्रकारिके बंधू होते हैं एक वो जिन से हमारा रक्त संबंध होता है भाई बंधू है वो परिवार जन है वो पारिवारिक बंधू है जन्म से वो हमारे बंधू कहलाते हैं कहलाते हैं हो ये कोई जरूर नहीं है उसकी चर्चा तो भी बात में करूंगा दूसरा बंधू वो होता है जो निश्वार्त भाव से अकारण कभी परिशानी, कटनाई, उल्जन या मुशिबत में फसने पर हमें सहायता देता है, मदद देता है, वो हमारा सहज बंधु बन जाता है उसका अपना कोई स्वात नहीं, किसी की कोई पहिचान नहीं, कुछ संपर्क नहीं फिर भी विपत की घड़ी में उसने हमारा साथ दिया, और ऐसा रिलेशन बन गया, जो अपनों से भी अच्छा हो तीसरा बंधु है, हमारा अध्यात्मिक बंधु जो हमारा हीत चाहते वे, हमें दोसों और बुराईयों से बचाता है, तरह तरह से प्रेना दे देकर किसी भी तरीके से हमें हमारे रास्ते पर लगाता है, वो अध्यात्मिक बंधु है और चौते हैं, दीन बंधु करना निधान प्रभु सब के प्रती जिन की वच्छलता है, तो बंधु मिलना बड़ा दुल्लव बंधु मिलना बड़ा दुल्लव बहुत कठिन सब कुछ मिल सकता है, बंधु नहीं हेंडरी फोर्ट से जब उनके जीवन के अंतिम जिनों में लोगों ने पूछा कि आपने इतना धन संपत्ति कमाया, आप अपने जीवन के अंतिम च्छनों में कोई अनभव बताना चाहेंगे तो उसने कहा कि मैं यही सोच रहा हूँ कि अपना जितना श्रम, समय और सकती मैंने पैसे कमाने में लगाया, यदि अच्छे मित्र बनाने में लगाया होता, आज मेरी स्थिती कुछ बेहतर होती महत्त पूर्ण भूमका है बंध्वों की, एक अच्छा बंध्यू बहुत दुर्लव मित्र मिल जाएंगे, दोस्त मिल जाएंगे, कहलाने वाले बंध्यू बहुत मिल जाएंगे लेकिन अच्छा बंधू बहुत मुश्किल है किसको कहेंगे हम अच्छा बंधू चार बते जो बिपत्ती में साथ दे सबसे पहला लक्षन सबंधू यो वसने सहाई जो बिपत्ती में साथ दे वो हमारा बंधू है अब बिपत्ती में किनारा काट ले वो हमारा बंधू नहीं सत्रू हो सकता है बिपत्ती में डाल दे वो सत्रू हर मुनिष्ट के जीवन में कई तरह के उतार चिलावाते है अचानक कोई वेक्ति किसी महाब पत्ती में फस जाए और उस घड़ी कोई वेक्ति अकारन आकर के उसका साथ दे दे उसके प्रती वेक्ति की जो सभावी कृतग्यता प्रकट होती है उसे सब्दों में नहीं कहा जा सकता और उस समय अपेक्षा भी होती है हमारे लिए कोई वेक्ति में साथ दिया या दे और जो वेक्ति ऐसा करता है जीवन परियंत लोग उसके प्रती एहसान मंद होते हैं और अंदर की एक अलग आत्मियता का भाव प्रकट हो जाता है आप देखो कहावत है कि वक्त पे ही अपनों और गेरों का पता लगता है जब बुरा वक्त हो उस समय तुम्हें जो साथ दे समझना वही तुम्हारा अपना है और कोई तुम्हारे सामने कितनी भी आत्मियता दिखाए बुरे वक्त में तुम्हारे साथ खड़े नहों वक्ति बंधू कहलाने का मित्र कहलाने का अधिकारी नहीं है वो नाम का बंधू होगा वो नाम का मित्र होगा लेकिन वो सच में देखा जाए तो बंधू और मित्र कहलाने का अधिकारी नहीं है आज कल देखने में यही आता है कि लोग अच्छे समय में तो खुब आगे पीछे घूमते हैं और जब बुरा वक्त आता है तो सबसे पहले वे लोग किनारा काड़ते हैं जिने हम अपना मानते हैं सबसे पहले वे किनारा काड़ते हैं संत कहते हैं ऐसे बंधुओं से सत्रू अच्छे जो जरुवत पर साथ न दे वो बंदू, बंदू कैसा और ऐसे बंदू से बंदुता और मित्ता बढ़ा कर मैं अपने जीवन में कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकता बंदू वही जो बिपत्य में साथी बिपत्ती में साथ निभाए और हमें बिपत्ती से बचाए हम ऐसे अनीक प्रशंग जानते हैं जहां बिपत्ती में फसने वाले लोगों को साथ देने वाले उधारने बे मिलते हैं तो बिपत्ती में पढ़ने पर सहयोग की अपेक्षा रखने वालों की उपेक्षा करने वाले भी मिलते हैं दो उधारन में आपको देता हूँ बिपत्ती में साथ एक विक्ती जो हलवाई गिरी करके अपना काम करता था उसका दूसरा भाई करोल पती और समाज का मुखिया बड़ा भाई हलवाई और छोटा भाई समाज का मुखिया करोल पती उस हलवाई की किड्नी खराब हो गई लोगों क्या मजूरी पे काम करता था साधी ब्याव वगरे में जाता हाजरी पे काम होता उसकी किड्नी खराब हो गई उसके लिए तीन लाख रुपे की आवस्टता पड़ी सौभी मानी था किसी से मांगना नहीं चाहता था बिपत्ती की घड़ी थी छोटे भाई को पता चला लोगों ने कहा कि भाई तुम इसको सयोग कर दो उसकी धर्मपत्नी किड्नी देने को तयार है और किड्नी मेश भी हो रही है तीन लाख रुपे अगर दे दोगे तो उसका जीवन बच जाएगा छोटे भाई ने पैसे देने से साफ इंकार कर दिया मैं मेरे पास पैसा नहीं है मैं उसको नहीं दे सकता इंकार कर दिया ये सुचना उस नगर में रहने वाली एक बिध्वा महिला को मिली उम्र दराज महिला थी 65 साल पार कर चुकी थी उसे पता लगा कि हमारे साधर्मी बंधु के उपर आपत्ती है और वो इसका निर्वाहन करने में समर्त नहीं है उसे तीन लाख रुपे की जिरुवत है उसने फट से अपनी एक करधनी निकाली और कहा इसे बेच के इसका इलाज करा दो मैं करधनी अब नई भी पहनूगी तो काम हो जाएगा लेकिन इसका जीवन बचना चाहिए मैं इसके दे लगाना चाहती हूँ आप सोच सकते हैं कितना बड़ा त्याग जिसका कोई रिष्टा नाता ने केवल साधर्मी बंदू सगा भाई तो मूँ फेर रहा है और जिससे कोई राज रिष्टा नाता ने केवल साधर्मी होने के नाते उस सयोग के लिए अपना हाथ बढ़ा रही है और हाथ भी क्या अपनी करधनी बेच करके उसके अपने जीवन को धन्न बना रही ये है बंदू का लक्षन बंदू का लक्षन और ऐसे भी उधारन दिखें कि भाई विपत्ती में पढ़ा और दूसरा भाई उस घड़ी में उसकी संपत्ती हरपने का प्रयास कर लिया आए दिन आप लोग देखते सुनते हैं तो ज्यान रखना बंदू वो नहीं जिसे तुम अपना कहते हो सच्चे अर्थों में बंदू वो है जो तुम पर अपनत तो न्योचावर करता नीती क्यारू ने लिखा है परोपी हितम बंधू बंधू रप्प हितम परह अहितो देह जो व्याधेव हित मारन्य मौसधम कि यदी कोई हितकारी है तो पराया होने पर भी तुमारा बंधू है और अहितकर है तो तुमारा अपना होने पर भी तुमारा बंधू नहीं है उधारन दिया शरीर में उत्पन होने वाली ब्याधी भी अहितकर है वो अबंधु है और वने में उत्पन होने वाली औसधी भी हमारी बंधु है बात समझ में आ रही है बिमारी शरीर में उत्पन हुआ है हुई है और सरीज में उत्बन होने वाली बिमारी भी मेरे लिए पर है अबंधू है सत्रू है और उसको ठीक करने के काम में आने वाली आउस्दी जंगल में हो रही है अरन्य में उत्बन होने वाली आउस्दी मेरे काम की है तो हमें ये देखने की जरुवत है कि हम, हमारा हित कहां है और अहित कहां है तो बंधू वो जो बिपत में साथी दूसरी बात जो हमें बुराईयों से बचाए वो बंधू गुर्देव जो कह रहे है हमारी दोस जिन से फले फुले वे बंधू कैसे सच में बंधू वही है जो हमें बुराईयों से बचाए कहने को हमारा सगा है कहने को हमारा मित्र है कहने को हमारा बंधू है और उसके बाद भी हम उसके दोसों और दुरबलताओं को नजर अंदाज करें केवल यह सोच करके कि इससे हमारे रिलेशन खराब नहों उसको बुरा न लग जाए तो ऐसा वेक्ति बंधु कहलाने लाइक नहीं है ऐसे वेक्ति तो चाटुकार वेक्तियों की श्रेणी में आते है वो तो चाटुकार है चापलू से स्वार्थी है सच्चा बंधु वही है जो अपने बंधु को दोसों से बचाएगा उसमें कोई भी दोश है कोई भी दुरबलता है कोई भी बुराई है तो उसे किसी भी इस्थिति में फलने फुलने न दे उससे उसे बाहर निकालने की ठेश्टा करे देखिए अच्छे मित्र या अच्छे बंधु कैसे होते है दो दोस्त दोनों बड़े मेधावी और साथ पढ़ने वाले तो एल्थ करने के बाद एक आगे की पढ़ाई के लिए एंबिये करने के लिए बाहर गया मुम्बई में एक बले इंस्टिटूशन में पढ़ाई किया और दूसरा अपने नगर में रहकर के सीए किया चार पांस साल दोनों एक दूसरे से अलग रहा यदा कदा मिलना हुआ दोनों की डिग्रिया हो गई पढ़ाई करने के बाद जो मित्र एंबिये करने के लिए था एंबिये करके लोटा सीए करने वाले दोस्त को मालूम पढ़ा कि मेरा साथी कभी कभी सराब पीने लगा जब उससे मिला तो उसने पूछा क्या मैंने सुना है तुम सराब पीने लगे हो मैंने हाँ कभी कभी ले लेता हूँ थोड़ा बहुत एंज्वाई करने में क्या हरज है उसने कहा कि मुझे इस बात का बड़ा दुख है हम लोग क्लास फर्ष्ट से एक दूसरे के साथ रहे बारवी तक कभी इन सब चीजों को के बारे में सोचा भी नहीं और तुम थोड़े दिन के लिए बाहर गए और ये लेना सुरू कर दिये उसने का तुम्हारे साथ नहीं लूगा तुम्हारे साथ रहूँगा तो नहीं लूगा बने नहीं ये मुझे पसंद रही है तुम्हारे साथ रहूँगा तो नहीं लूगा मैं तुमसे कहता हूँ मेरे साथ रहना है तो उसे छोड़ो मेरे साथ रहना है तो उसे छोड़ो मुझे इस बात का बहुत दुख है कि हमारे इतने सारों की मित्रता एक तरफ रह गई और चार-पांस सालों में तुम्हारे जो दोस्त यहार आए उसके साथ तुम इस गलत रास्ते कोंगी कार कर लिए तुम्हें सोचना चाहिए या तो तुम सराप छोड़ो या मेरी दोस्ती छोड़ो मैं दोस्ती को बनाए रखना चाहता हूँ बस तुम से निवेदन करता हूँ कि तुम सराप छोड़ो और तै करो दोस्ती को रखना चाहते हो या सराप को साथ में उसे मोटीवेशन दिया कहा कि सोचो जीवन कितना मुल्लवान है हम किस संसकार में जन्मे पले बढ़े है हमारी परंपरा क्या है हमारे विश्वास क्या है और इस तरह की आदतों का सिकार होने वाले वेक्ति की दसा क्या होती है कैसी दुरतसा होती है उसने बड़े मारमिक धंग से उसे समझाया उसने कहा मुझे एक दिन का समय हूँ उसने कहा मैं तुम्हें दो दिन का बाकटे देता हूँ तुम सोच लो लेकिन एक मात मान करके चलना मैं तुमारा असली मित्र हूँ अब मैं नहीं चाहूंगा कि तुम में कोई दुर यसन पले तुम्हें इसे तो छोड़ा ही होगा दो दिन बाद वो आया उसके अंदर घोर उथल पुथल थी उसने का भाई तुम्हारे एक एक सब्द मेरे कान में गुंचते रहे तुमने मुझे सही मारदसन दिया आज के बाद मैं कभी शराब नहीं प्यूंगा अलना केवल सराब छोड़ता हूं ऐसे लोगों का साथ भी छोड़ता हूं जिसने मेरे जीवन को खराब किया ये एक अच्छे बंदू की पहिचान आज कल ज्यादा तर लोग क्या करते है अरे भाई वो उसका परसनल मेटर है हम क्यों बोले ये उचित नहीं दोसों और बुराईयों से बचाने का आखरी च्छन तक रियास करना चाहिए उसे बुरा लग जाए इसकी चिंता आपको है उसका जीवन बुरा बने इसकी चिंता क्यों नहीं बुरा बनता है तो बुरा बनने दो लेकिन उसको बुरा लगना नहीं चाहिए क्या ये स्वार्थी सोच नहीं है तो गुरुदेव कहते हमारे दोस जिन से फले फुले वे बंधु कैसे उसी कभी बंधु मत मालना वो यथार्थ में तुमारा सत्रु है पर मुश्किलिया है जो सत्रु है वो लोगों को बंधु दिखते है और जो बंधु है वो सत्रु बड़ी मुश्किल होती है एक युवक इंजिरिंग की पढ़ाई में गया वहाँ जैसे गया संगती बिगडी उससे ड्रक्स लेने की आदत हो गया एडिक्शन हो गया माबाप उसे समझाए उसके उपर कोई असर नहीं जो भी उसे समझाए वो उसे दुस्मन लगने लगे और जिनके साथ इस तरह की अयासी वो करता था वो उसे मित लगने लगे थोड़े दिन तो सब चला जब पैसे थे तब तक सब कुछ हुआ माता पिता हार करके उसे घर से बाहर कर दिये जब सब कुछ खतम हो गया तब उसे समझ में आया कि मैं कहा चौपाल पर खड़ा हो गया कास अपने माबाप की अपने हिचिंतकों की बात में मानता होता तो मेरा बिगाल नहीं होता लेकिन वो गंभीर बिमारियों का सिकार हो गया ठीक भी नहीं हो पा रहा था और उसे जब पढ़ाई उसकी छूट गई डिप्रेशन का सिकार हो गया सुसाइट करके मर गया सुसाइट करके मर गया मैं सभी से कहना चाहता हूँ खासकर युवाओं से दोस्ती के नाम पर तुम जिनके साथ उठते बैठते हो उन पर तभी तक भरुसा करना और उन से अपना स्नेह संबंद तभी तक बना के रखना जब तक वो तुम्हें वो स्वैम और तुम्हें बुराईयों से बचा के रखे जो खुद बुराईयों में फसे रहते हैं और बुराईयों के लिए प्रेरित करते हैं वो मित्र नहीं सत्र है वो बंधु नहीं वैरी है हमेज समझना चाहिए लेकिन मन को कौन अच्छा लगता है जो मन की करता है जो मन की करता है मन की मानता है मन को बहुत अच्छा लगता है मन को क्या चाहिए मन को तो बुराईयों ही इस्ठे है बुरे लोग पसंद है संद कहते हैं मन की मत मानो आत्मा की सुनो आत्मा के हित की बात करो हित की सुचो तो जो तुम्हारे विपत्ती में साथ दे वो बंधू जो तुम्हें बुराईयों से बचाए वो बंधू जो तुम्हें हित में लगाए वो बंधू हित में लगाए कल्यान के मार्ग में लगाए तुम्हारा अंदर से भला चाए वो बंधू है बागी तो दुनियादारी की बाते करने वाले वहरी हैं अपना मतलब साधने के लिए अपने तरीके की बाते करते हैं लेकिन हित्मे लगाए असली बंदू वही है जो अच्छी प्रेड़ ना दे अच्छा रास्ता दिखाए हमेशा हित्त की बात करें और हित्मे लगाए वो बंदू उसकी पहिचान करो हमारे एक सब दाता है कल्यान मित्र मित्र तो बहुत मिल जाएंगे कल्यान मित्र जो हमें कल्यान के पश्पे लगाए ऐसे अनेक प्रसंग है आक्षान है जब लोगों ने अपने मित्रों को अपने बंधूँ को हित के मार्ग पर लगाने का भरसक प्रियास किया जो भी तुमें हित के मार्ग पर लगा रहा है समझ लेना वो मेरा असली बंधू है ये निकेन उपाइन है वेक्ति को हित के मार्ग पर चलने की प्रेड़ना देनी चाहिए और तुम्हारे प्रति उसके मन में बंदुता का भाव होगा तो वो तुम्हारी सुनेगा भी एक अनभव आप सबको होगा वेक्ति हर किसी की बात नहीं मानता पर जिससे आत्मी इता होती है उसकी कोई बात नहीं टालता होता है नगर परिवायर में जब किसी को कोई काम विशेश कराना होता किसी वेक्ति विशेश से तो उसको कहा जाता है उसको उसी को भेजो जिससे उसकी पठती है जिससे पठती हैं, आप उनिके रूप बात कराते हो। यह पठने का मतलब क्या अंदर का प्रेम भाव है? आतिमीता है, इसने हे हैं। तो अंदर का प्रेम भाव आतमीता और इसने हैं, जब बढ़े तब वेक्ति को उस तरीके से देखा जाता है। वो बंधुता है, तो जो हित्मे लगाने वाला होगा, अगर तुम्हारे अंदर उसके प्रती बंधुत्य का भाव होगा, तो निश्चित रूप से तुम्हारा उसके प्रती जुकाओ होगा, और नहीं, तो कुछ नहीं हो सकता, तो जो तुम्हें विपत्ती से साथ दे, जो तुम्हें विराईयों से बचाए, जो तुम्हें हित्मे लगाए, वो तुम्हारा बंधु है, उससे अपना नाता कभी मत छोड़ना, और तीसरी बात, जो तुम्हें मुशीबत में ना पढ़ने दे, कभी मुशीबत में ना पढ़ने दे, जिसके रहते तुम्हें कोई चिंता करने की जिर्वत नहीं है, अगर तुम मुशीबत में पढ़ो, तो वो खुद आगया जाए, धाल बनकर, सज्जन ऐसा चाहिए, जैसे धाल की होए, दुख में खुद आगे रहे, सुख में पीछे होए, धाल क्या होता है, जब सामने सत्रु है तो धाल आगे, और जब सामने सत्रु नहीं है तो धाल पीठ वे, तो ऐसा बन्धू, जो तुम्हें परिशानी में भसा दिखे, देखे, खुद उस परिशानी को मोलने के लिए तैयार हो जाए, बहुत दुल्लब है, कुरल काब्य में कहा, बन्धू सही होना चाहिए, और उसी को अपना बन्धू बनाओ, जिसमें बांधुत्य के गुन हो, नहीं तो बैरी अच्छे, जो तुम्हें भ्रह्म में डाले हो बन्धू कैसा, तो ऐसे बन्धू से अपना नाता जोड़िए, जो जीवन को आगे बढ़ाने में सहायक हो, हमारे दोस जिन से फले फुले, वे बन्धू कैसे, अध्यात्मिक द्रिष्टी से अगर विचारा जाए, हम जिने अपना बन्धू मानते हैं, वे सब हमारी आत्मा के प्रगती में बाधक बनकर खड़े हो जाते हैं, वे बन्धू है या वेरी, बोलो, बोलो, अगर कोई हित के मार्ग में निकल रहा है, कल्यान के मार्ग में निकल रहा है, मोक्ष के मार्ग में निकल रहा है, सच्चे रास्ते पर चल रहा है, तो जो बंधू होगा वह उसका अभी नंदन करेगा बलकि उससे प्रेरीध होकर खुद भी उसी मार्ग पर चलने का भाव करेगा और जो मोही होगा वो बंधू के रूप में बैरी बनेगा रास्ते को रोकने में सक्ती लगाएगा संत कहते खुद अच्छे मार्ग पर चलो और अपने इस्ट बंधूओं को अच्छे मार्ग पर चलने की प्रेर ना दो कदाची तैसा नहीं कर सकते तो कभी किसी को अच्छे मार्ग पर चलने से रोको मत रुकावट मत बनो बादा मत बनो मैं नहीं कर पा रहाँ कर पा रहाँ कोई बात नहीं ये कर ले अच्छी बात है मुझे खुशी है गलत रास्ते पर कोई चले तो उसे रोकने में चूको मत और अच्छे रास्ते पर कोई जाए तो उसे पल भर को रोको मत ये मार्ग है इस तरीके से मार्ग पर चलने वाला ही अपना जीवनों ठान कर सकता है तो जिन से हमारे दोस फले फुले वे बंधू कैसे इसे पलट लें जिन से हमारे दोस मिटे नश्ट हो वे जिस से हमारे दोस या कर्म तले नसे वे हमारे शत्रू कैसे जिस से दोस फले फुले वे बंधू नहीं और जिस से दोस तले नसे वे शत्रू नहीं असली बंधू और असली शक्त्रु को पहचानू बहुत पुरानी कहानी है बारा नशी के राजा हुए कभी कोई ब्रह्मदद वे शिंगल दीव से भारत की ओर आ रहे थे लंका से राज़ते में उन्हें एक दूसरे जहाज में किसी नारी की करुण चीख सुनाई पड़े उन्हें अपने जहाज का लंगर डाला पता लगाया देखा पता क्या लगाया देखा कि दूसरे जहाज में एक नारी को दस्यों ने पकल रखा है समुद्री दस्यों ने डाकों ने और उसे निर्मम्ता पुरवक पीट रहें जब राजा की नजर वहां पड़ी तो उसके कानों में एकी बात सुनाई पड़ी मैं एक भारती नारी हूं अपने पती के लिए ही समर्पित हो तुम लोग मुझसे जो चाहते हो वो कते नहीं हो सकता मैं अपना प्रान नुच्छावर कर सकते हूं पर तुम मुझसे अपनी हवस की पूर्ती नहीं कर सकते राजा पहुचा राजा को देखते ही वे सारे ड़सु भाग खड़े हुए उसके बाद उस नारी के पास खड़े होकर राजा ने कहा कि मैंने तुम्हारे वच्छनों से ये जाने लिया कि तुम कौन हो पर बताव यहां कैसे फच गई बहले क्या बताओं मैं इस जहाद से जा रही थी मेरे पत्री को इन दस्यों ने मार डाला मेरे पास अब कोई नहीं मेरे बच्चे मुझे छोड़कर पहले ही अलग हो गए मैं दीन ही अकेली हूँ आप जो उचित समझे सो करे मुझे एक अच्छे बंधू की आउशकता है जिरके सहरे में अपना जीवन आगे बढ़ा सकूं राजा ने कहा ठीक है स्वराज चले उसके बाद आगे की बात करेंगे जैसे ही राजा बंदर गहां में पहुंचा पूरा राज परिवार, रानिया, मंत्री, सेनापती और दर्बारी गन राजा के स्वर्गत में आग ख़़े बे राजा ने उन सब को दिखाते वे सिस्त्री से कहा देखो ये जितनी लोग खड़े हैं इन में से तुम जिसे चाहो अपने पती या पुत्र के रूप में चुन सकती हो इन में से तुम जिने चाहो अपने पती या पुत्र के रूप में चुन सकती हो और मैं तुम्हें जीवन परियंत आसरे दूँगा उस नारी ने कहा मुझे पती की कोई आवसकता नहीं वो पती जो मुझे बचा न सका मुझे इस लाइक नहीं बना पाया कि मैं दस्वियों से रड़ पाऊं और वो पती चल वसा मुझे अब किसी पती की जरुवत नहीं रही बात पत्रों की जो पत्र मुझे जीवन में पहले ही छोड़ के चले गए जिनके पीछे मैंने अपने जीवन का सारा रस निचोड़ कर पिलाया जिने पाल पोस्ट करके बढ़ा किया पढ़ाया लिखाया योग बनाया पैरों पर ख़ड़ा कर दिया वो भी मेरा साथ छोड़ के चले गए तो रजन न तो मुझे कोई पती चाहिए नहीं कोई पुत्र चाहिए मुझे तो केबल एक ऐसा बंधू चाहिए जो मेरे सीड की शुरक्षा में सहायक बन सके और मेरे जीवन का परित्रान कर सके यदि आप चाहें तो मेजे कोई एक बंधू के रूप में सहायी बन सकते राजा ने सब की तरफ देखा और उसमें एक भी विक्टि ऐसा नहीं दिखा जो उसका बंधू बंध करके रह सके राजा ने सब को देख लेने के उपराँ उस इस्त्री के पास आकर कहा बहन तुझे बंधू चाहिए इस राज में कोई नहीं दिखता जिसे में तेरा बंधू बना सकूँ लेकिन आज से मैं तेरा बंधू बनता हूँ और तुम मेरी बहन हो इस राज में आनंद से रहोगे और अपने शील सदाचार की रख्षा करते वे अपने जीवन का लिवाह करोगे मैं तुमहरा बंधू ये अकार्ण बंधु बन गया और वो इस्तरी उनके प्रतिक्रतक गता से देखती रह रहे है ये बंधु पने का सच्चा सरूब है उत्कृष्ट उधारन है हमें ऐसे बंधुत्य के भाव को बढ़ाना चाहिए लोग आज निकटता बढ़ाते हैं अपने स्वार्थ की पूरती के लिए वो ब्यापार धंदे के लिए तो ठीक है पर परमार्थ की दिश्टी से कते उचित नहीं दुनियादारी के लिए तुम किसे से अपना उल्लू सीधा करो बात चलेगी लेकिन परमार्थ के छेत्र में ऐसा करने वाले लोग कभी चल नहीं सकते हम अपने जीवन को सही रास्ते पर लेकर के चलने की कोशिश करें तो जिन से हमारे दोस जिन से फले फुले वे बंधू कैसे ये एक सुत्र है देखो कौन तुमारा बंधू है कौन तुमारा मित्र है तुम किसके साथ उट बैट रहे हो जिससे तुमारे चरित्र का हनन हो वे बंधू नहीं सकत्र है जिससे तुमारे जीवन का पतन हो वे बंधू नहीं सकत्र है जिससे तुमारी आत्मा का आहित हो वो बंधु नहीं सत्र है और जिससे तुम मुशीबत में फसो वो बंधु नहीं सत्र है इतनी बात समझ करके चलो और सचे बंधु और मित्र का आस्रे लेकर अपने जीवन को आगे बढ़ाओ तब ही हमारे जीवन की सफलता होगी भगवान पार्शनात की जाब के साथ आज के सत्त को यहीं पर भी राम देंगे आप सब दोराएंगे ओम्रीम अरहं सिपार्शनात जिनेंद्राय नमो नमा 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 ओम्रीम अरहं सिपार्षवनात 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 जिनेंद्राय नमो नमा ओम्रीम अर्हं सिपार्षवना जिनेंद्राय नमो नमा ओम्रीम अर्हं सिपार्षवना जिनेंद्राय नमो नमा ओम्रीम अर्हं सिपार्षवना जिनेंद्राय नमो नमा इस कारिक्रम के पुन्यारजट्थे गरू भक्त पडिवार, श्री विरेंदर कुमार जैन, पुत्र आनंद कुमार जैन, निर्मल कुमार जैन, पौत्र वेदान्थ जैन, 4 बटा 142 बालुगंज, आगरा अतरप्रतेश श्री राजेंद्र प्रसाजी जेन, श्री मती ममताजी जेन, श्री प्रिशांत जी जेन, श्री मती दिव्या जेन, पारस जेन, श्री भरत जेन, श्री मती सोम्या जेन, एवं समस्त परिवार मुंबई